वंदे Purushottam. परम प्रेम में श्री श्री ठाकुर व एक्समैन। स्मृति चिन्ह 11 सितंबर 1961 के सुबह का समय। श्री श्री ठाकुर पार्लर के सम्मुखस्थ चौकी पर बैठे हैं। अमेरिका के विश्वविख्यात हार्पर ब्रदर्स पब्लिशिंग कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट यूजिन एक्समैन साहेब श्री श्री ठाकुर के साथ आलाप आलोचना वार्तालाप कर रहे हैं। वे पिछले कुछ दिनों पहले अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर से श्री श्री ठाकुर का दर्शन करने आश्रम आए हैं। कई दिनों से वे लगातार श्री श्री ठाकुर से विभिन्न तरह के प्रश्न पूछ रहे हैं। एक्समैन साहेब आज श्री श्री ठाकुर से पूछे, ठाकुर मैंने सुना है अनेकों विपत्ति से घिरने पर बहुत दूर जगहों से आपको मन ही मन स्मरण करते हैं एवं आप उन लोगों की रक्षा भी करते हैं। इसके क्या रहस्य हैं? श्री श्री ठाकुर कुछ समय तक चुप रहकर बोले, मैं नहीं जानता हूँ, जो लोग अनुभव करते हैं वे ही बतला सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है जो लोग सही मायने में प्रेम करते हैं उन लोगों का प्रेम वास्तविक रूप से जीवंत हो उठता है। मैं सुना हूँ ईसा मसीह उनके रोगों को ठीक कर देते थे, अनेकों को चक्षुदान भी किए हैं, लेकिन पूछने पर बोलते थे, मैं नहीं जानता हूँ, तुम लोगों का विश्वास ही तुमको स्वस्थ कर दिया है। श्री श्री ठाकुर हाउजरमैन दा के हाथ में लाठी दंड की तरफ दिखलाकर बोलने लगे, मैं उसे वह लाठी दिया हूँ, बोले हैं खोना नहीं, किसी को देना नहीं, उसका सद्व्यवहार करना। उस लाठी में मेरी स्मृति जुड़ी हुई है। जब साथ में लाठी रहता है तब उसकी चिंता में भी मेरी स्मृति जुड़ी रहती है। यह स्मृति ही उसके जीवन में अनुगत एवं निष्ठा विश्वास के माध्यम से जीवंत हो उठता है। ऐसे हालात में उसका विश्वास उसके शरीर एवं मनोजगत के अंदर विभिन्न कोशिकाओं के थ्रिल स्पंदन की सृष्टि करता है। उससे ही इष्टमुखी आवेग की सृष्टि होती है। वही एकाग्र आवेग के फल से उसकी शक्ति, क्षमता व ज्ञान बढ़ जाता है। उस समय वह जो भी कुछ करता है दूसरों के लिए असंभव लगता है। इस काम के पीछे जो प्रक्रिया होती है वही उसका विज्ञान होता है। चिंता, थॉट के अंदर से कार्य करने की प्रेरणा आती है। प्लान, परिकल्पना करने लगता है। वास्तविक रूप में कर्म करने का वृद्धि जागृत हो जाती है। श्री श्री ठाकुर के कहने का तात्पर्य है, इष्ट के प्रति एकांत भक्ति, अनुराग व निष्ठा के चलते ही मनुष्य स्वयं समझने लगता है एवं तदनुयायी कार्य करने के फल के चलते असंभव कार्य कर देता है। तब हम लोग बोलते हैं उनकी दया से ही बच गया हूँ। इसके पीछे लेकिन निष्ठा एवं कर्म का ही अवदान है। एक्समैन की विदाई पुनः मिलने तक आओ रिवायर। एक्समैन अपने देश लौटेंगे। विदाई के पहले दूर देश अमेरिकी से आगत एक्समैन साहब हार्पर ब्रदर्स पब्लिशिंग कंपनी का वाइस प्रेसिडेंट खड़े होकर श्री श्री ठाकुर से बोले, आओ रेवर, पुनः मिलने तक के लिए विदाई। 1961 साल के 14 सितंबर को लगभग साढ़े नौ बजे की सुबह श्री श्री ठाकुर ठाकुर बंगला के विशाल पीपल पेड़ के दक्षिण पश्चिम में उन्मुक्त आकाश के नीचे चौकी पर बैठे हैं। एक्समैन साहेब श्री श्री ठाकुर को प्रणाम करके बोले, today is very sad day, I shall go today. आज बहुत दुख का दिन है, आज मैं चला जाऊंगा। उत्तर में श्री श्री ठाकुर बोले, सो टू मी, मेरे लिए भी वैसा ही है। एक्समैन साहब बोले, लगभग सप्ताह भर मैं यहाँ रहा। 8 सितंबर 1961 से 14 सितंबर 1961 तक मेरा प्राण आनंद से भरपूर हो गया, बहुत तृप्ति मिली। यहाँ के लोग सभी आपके प्रेम बंधन के माले में गुथे हैं। मैं सिर्फ सोच रहा हूँ फिर कब आएंगे, आपसे मिलेंगे। एक्समैन साहब के गले का स्वर लड़खड़ा रहा था एवं आंखों में आंसू भर आया था। श्री श्री ठाकुर करुण दृष्टि से उनकी तरफ देख रहे थे। कुछ देर बाद एक्समैन साहब बोलना आरंभ किए, ठाकुर आपका अनेक फोटो मैं लिया हूँ, आश्रम का भी अनेक फोटो लिया हूँ, रसैसना मंदिर, Tapovan school, philanthropy office, press, garage, Anand Bazar, mechanical workshop इत्यादि। लेकिन आपका जो भी फोटो लिए हैं वह खाली बदन वाला है। आपको यदि कोई असुविधा नहीं हो तो शरीर पर कपड़ा पहना हुआ एक फ़ोटो लेना चाहता हूँ। ठाकुर तैयार हो गए। फोटो लिया गया। एक्समैन साहेब बोले, ठाकुर आप मुझसे कुछ बोलें, मेरे पास यदि कुछ चाहते। श्री श्री ठाकुर, आप चले जाएंगे, मेरा मन बहुत खाली खाली महसूस हो रहा है। मैं सिर्फ चाहता हूँ आप स्वस्थ रहें, अच्छे से रहें। आपका कुशल संवाद मुझे अमेरिका से देते रहेंगे, यही मेरी एकांत इच्छा है। एक्समैन साहब, आपके जैसे मनुष्य की अमेरिका में बहुत ज़रूरत है। मेरी इच्छा है मैं आपको हेलीकॉप्टर से ठाकुर बंगला से दमदम एयरपोर्ट लेकर जाऊं और वहां से एरोप्लेन से अमेरिका एवं अमेरिका के विभिन्न राज्यों में हेलीकॉप्टर से लेकर घुमाऊं। आप मुझे अनुमति दीजिए, सब कुछ का दायित्व तो मेरा होगा। भारतवर्ष के प्रेसिडेंट राधा कृष्णन मेरे दोस्त हैं, आप एक बार अमेरिका चलिए। श्री श्री ठाकुर बोले, मैं तो आपके साथ साथ ही हूँ, आप मुझे अपने माथे में रख कर चलें, आपके माध्यम से ही मैं देश देशांतर घूमूंगा। अंत में एक्समैन साहब बोले, time for good bye has come, विदाई का समय हो गया है। फिर खड़े होकर बोले, और एवर, विदाई पुनः मिलने तक। एक्समैन की आंखों में आंसू भर आया था। वे धीरे धीरे आगे बढ़ते रहे। श्री श्री ठाकुर की आंखों में भी आंसू भर आया। जय गुरु। सातवती मार्च 2014 से।